रहे हैं लोकसभा का?
देखिए, लोकसभा
क्योंकि Gunjan Singh नवादा से लड़ना चाहते हैं और बीजेपी तो नवादा लड़ेगी ही लड़ेगी।
नहीं नहीं, वो, वो निर्णय, वो निर्णय वो कहाँ से लोग, देखिए फिर बोल रहे हैं लोकतंत्र है, कोई भी कहाँ से चुनाव लड़ सकता है। हमारे नेता अगर उसको चुनाव लड़वाना चाहते हैं और विधायक और संसद में भेजना चाहते हैं, अगर नहीं भी भेजते हैं तो लोग कहता है कि खाली अति पिछड़ा अति पिछड़ा करता है, अगर भेज रहे हैं तो उसमें भी लोगों को दिक्कत हो जाता है।
हम्म। नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. भोजपुरी गायक Gunjan Singh ने आज VIP पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता देव ज्योति से मुलाकात की है और कहा जा रहा है कि जल्द ही Mukesh Sahani की पार्टी जो है वो ज्वाइन करने वाले हैं। देव ज्योति जी हमारे पास होंगे और हम इनसे पूछेंगे आखिर आपके पास लोकसभा चुनाव के मद्देनज़र Gunjan Singh के लिए देने के लिए क्या है जो Gunjan Singh आपकी पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं।
देखिए, Gunjan Singh जी एक अच्छे और लोकप्रिय भोजपुरी कलाकार हैं, उनकी लोकप्रियता है, काफ़ी फैन फॉलोअर्स हैं और Gunjan Singh जी से हमारा एक बहुत पुराना पारिवारिक रिश्ता जैसा है। और Gunjan Singh जी का हमने एक चीज़ देखा है, उन्होंने जो संघर्ष किया है, उन्होंने भी जो है अर्श फर्श से अर्श तक स्ट्रगल करके आज के दिन में भोजपुरी स्टार बने हैं। और हमारे नेता आदरणीय सन ऑफ मल्लाह Mukesh Sahani जी का जो गरीबों की बात करते हैं, अति पिछड़ों की बात करते हैं, बैक बेंचर्स की बात करते हैं, तो Gunjan Singh जी भी उसी तरह से ही बात करते हैं। तो हमारे पार्टी के साथ उनका जो बात, मन का जो है विचार है, वो दोनों का विचार जो है काफ़ी मिलता जुलता है। बाकी तो हमारे आदरणीय नेता सन ऑफ मल्लाह Mukesh Sahani जी निर्णय लेंगे कि पार्टी में किसको आना है, पार्टी में किसको जाना है, वो अधिकार तो पार्टी में उन्हीं का है।
लेकिन निर्णय से पहले आपको बताते हैं।
निर्णय से पहले हम लोग प्रपोज करते हैं, हम लोग हम प्रपोज करके हम लोगों ने उनको दे दिया है, वो संज्ञान में दे दिया है उनका, अब उनका निर्णय होगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन Gunjan Singh जी से तो हमारा पारिवारिक संबंध भी है और काफ़ी अच्छे गायक भी हैं, हम उनको अच्छे गायक में लेते हैं, देश में अच्छा नाम है उनका भोजपुरी में।
चुनाव भी लड़वाइएगा क्या उनको लोकसभा का?
देखिए, लोकतंत्र में तो चुनाव लड़ने का सबको अधिकार है, चुनाव तो कोई भी लड़ सकता है, चुनाव लड़ने में तो कुछ है नहीं।
हाँ।
पहले हमारे नेता से एक निर्णय हो जाता है, उसके बाद देखते हैं आगे क्या होता है, किस तरह से आगे हम लोग उसको और अच्छा कर सकते हैं।
हम्म। अच्छा, आप ये मानते हैं कि मल्लाहों की पार्टी है लेकिन भूमिहारों का दबदबा जो है वो आपकी पार्टी में बढ़ता हुआ दिख रहा है?
नहीं नहीं, तो अभी कुढ़नी में हम लोग नहीं दिए।
हाँ, तो वही तो हम मैं वही तो मैं कह रहा हूँ।
साधु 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 शरण था। अच्छा, एगो चीज बताइए, अति पिछड़ा का पार्टी अगर किसी
हाँ।
बड़े जात को, उगड़ी जात को भी अगर हमारे नेता अगर उसको चुनाव लड़वाना चाहते हैं और विधायक और संसद में भेजना चाहते हैं, अगर नहीं भी भेजते हैं तो लोग कहता है कि खाली अति पिछड़ा अति पिछड़ा करता है।
हम्म।
अगर भेज रहे हैं तो उसमें भी लोगों को दिक्कत हो जाता है। तो हमारे नेता जो है सबको लेके चलने का मतलब अपना ये मन बनाए हुए हैं। हम लोग तो नीलाभ, अभी तो अभी तो नीलाभ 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 कुमार जी को हम लोगों ने टिकट दिया, एक फ्रीडम फाइटर का खून को टिकट दिया, साधु शरण शाही उनका खून है।
मतलब A to Z A to Z type. हाँ। हम्म। हम्म।
ठीक है, हम लोग थर्ड पोजीशन किए, बहुत कम समय में प्रचार किए वहाँ पे, लेकिन हम लोग मुजफ्फरपुर में आज के दिन में लोकसभा में हम बोचाहा भी लड़े, बोचाहा में हमको तीस हज़ार वोट आया, हमने सिमरी बख्तियारपुर लड़ा, वहाँ भी है कि हम बिना बैसाखी का बात कर रहे हैं आपको, किसी के साथ बैस, बिना बैसाखी का जो रिजल्ट और आंकड़ा आपको पेश कर रहे हैं कि किसी अलायंस के साथ हमारा नहीं हुआ है।
हम्म।
अभी आप ध्यान रखिएगा, जीवेश मिश्रा जी भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश के एक बड़े नेता हैं। जीवेश मिश्रा जी का बाइट है, किसी चैनल में हमने देखा कि उन्होंने कहा कि गोपालगंज और मोकामा में अगर Mukesh Sahani जी और VIP पार्टी सपोर्ट नहीं करती तो दोनों सीट लूज कर जाता महागठबंधन।
हम्म।
उनका रिकॉर्डेड बयान है, अगर बोलिएगा तो हम भेज देंगे आपको।
हम्म। नहीं नहीं हो सकता।
तो हमारा आज के दिन में जो ताकत है वो ताकत महागठबंधन ने भी देखा है, एनडीए ने भी देखा है। दूसरी बात है कि Gunjan Singh जी का, Gunjan Singh को हम सम्मान करते हैं, अच्छे कलाकार हैं और सरस्वती का हमेशा सम्मान होना चाहिए।
हम्म। पार्टी को गाना गरमाना होगा तो कोई दिक्कत नहीं होगी, खुद स्टार आ रहे हैं।
नहीं, गाना स्टार, गाना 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 सरस्वती, भगवान सरस्वती ना जी है, सब कोई थोड़ी ना आवाज़ और सुर जो है भगवान सरस्वती का आशीर्वाद ना होता है।
हाँ। हाँ। अच्छा, कहाँ कहाँ से आप लोग चुनाव लड़ रहे हैं लोकसभा का?
देखिए लोकसभा
क्योंकि Gunjan Singh नवादा से लड़ना चाहते हैं और बीजेपी तो नवादा लड़ेगी ही लड़ेगी।
नहीं नहीं वो वो निर्णय वो निर्णय वो कहाँ से लोग कि फिर बोल रहे हैं लोकतंत्र है, कोई भी कहाँ से चुनाव लड़ सकता है, इसमें कोई रोक ढोक नहीं है। आप भी चुनाव अगर जाइएगा नॉमिनेशन कर दे सकते हैं, लड़ सकते हैं। इसका निर्णय पहले अभी शुरुआत है, हमारे नेता से अभी हमने चर्चा किया है और चर्चा करने के बाद उनका निर्णय आना बाकी है।
हम्म।
उनका निर्णय अभी आता है तो आस्ते आस्ते हम लोग कुछ अच्छे के बारे में सोचेंगे।
हम्म। हम्म।
अगर Gunjan Singh जी अच्छे कलाकार हैं
Mukesh Sahani यूपी में है, हनुमानगढ़ी में है, प्रोग्राम बड़ा है, अ, क्या कुछ है, कैसी तैयारियां हैं आप लोग की?
तो हनुमानगढ़ी से तो हम लोग दर्शन करके चले आए।
हो गया।
अरे वहाँ दस हजार से ऊपर कार्यकर्ता सम्मेलन हो गया, वर्कर आया वहाँ उत्तर प्रदेश में।
अच्छा, बीजेपी से बातचीत कहाँ अटक रही है? अब ऐसा क्या डिमांड कर दिया कि बीजेपी जो है वो लंबा खींच रही है पूरे मसले को?
नहीं, नहीं, देखिए ये तो शेष नेतृत्व से हमारे नेता की क्या बात हो रही है, ये तो हमारे नेता ही बोलेंगे कि शेष नेतृत्व से क्या बात हो रही है, नहीं बात हो रही है।
हाँ।
और दूसरा बात है कि आज के दिन में दूल्हा जो हैं, हम लोग नहीं है, दूल्हा और किसी को बनना है। हम लोग बाराती हैं, हम सैकड़ों बार बोल चुके हैं।
हाँ ठीक है,
हम लोग को जिसको दूल्हा हमारे नेता मान लेंगे तो हम लोग बाराती में चल देंगे। बाराती में हम लोग ढोलक वोलक लेके अपना बैंड बाजा लेके चल देंगे।
तैयार हैं एकदम बारात जाने के लिए।
हाँ, तो नेता का निर्णय का हम लोग इंतजार कर रहे हैं। नेता हमारा निर्णय लेंगे, आदेश देंगे। आदरणीय सन ऑफ मला Mukesh Sahani जी, हमारा फौज तैयार है पूरा चढ़ाई करने के लिए।
हम्म। चलिए, ये थे VIP पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता देव ज्योति, Mukesh Sahani के करीबी नेताओं में से एक हैं। Gunjan Singh ने आज इनसे मुलाकात की है और कहा जा रहा है कि जल्द भोजपुरी के सिंगर Gunjan Singh जो है वो Mukesh Sahani की पार्टी जो है वो ज्वाइन करेंगे। और कहा तक ये भी जा रहा है, हालांकि देव ज्योति जी ने खुलकर तो नहीं कहा, लेकिन कहा ये भी जा रहा है, है कि Gunjan Singh जो है आगामी लोकसभा चुनाव जो है वो भी लड़ेंगे। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही, आप देखते रहिए News4Nation।